जस्बीर मान दी कहाणी है, ओ मैं ही सि टेलिफोन दी कंटी टन करके बाज रही सि बल्विंदर ने उटके वेखिया ता कॉलर आईदी उति बल्दीप दा फोन आ रहे है सि बल्विंदर ने phone उठाया ता बल्दीप ने पहला बल्विंदर नो शाशी काल बुलाई ते फिर नाली पुछी है दीदी कि तुसी आज सादेकार आ सक दियो हाह आ सक दिया है की गाल होगी सुख है स्वेरे स्वेरे बलविंदर ने बलदीप नो बड़ी हैरानी नाल पूछे है हाँ सुक्त है पर अमन की दीदी अमन ने दो तिन दिना दी कार्च बहुत ही लड़ाई पाई हुई है वो कहन दी है कि मैं इंडिया नहीं जाना जदके हुन सारियां त्यारियां हो चुकी है चुटियां ले लियां टिक टान चुक लियां तो सारी शॉपिंग भी कर लिया इंडिया वाड़े रिष्तेदार भी सानू सारे उडीक रहे हैं वीरे होना ने ता सधे और दे चार्च करते काफी पैसे भी खर्च करते ये मैडम होन कहन दी है मैं नहीं जाना मेरी टिकेट कैंसल करवा दे बलदीप ने सारी अंगलाम बलविंदर नो पुर्ण पुर्ण करके फोन न तेई दस देती आ बलविंदर ने अमन वो दे कार जाके समझान दा बलदीप वादा नाल करके अपना फोन राख देता उन नाश्ता करके थोड़ा बहुता कार दा काम निप्टा के अमन दे कार पॉंच गई अमन ने दरवाजा खोले आओ बलविंदर नो अपने कार बिना दसी आई नो वेक के बड़ी हरान होई उन्हें बलविंदर नो फैमिली रूम चपए सोफी ते बैठन लीके आ बलविंदर नो अधा हाल चाल पुछके हो किचन काउंटर तो कार दियां चाबियां चुकलियां आई थी क्यान लगी दी मैं प्रिया नो अधी से लिदेकार पांच मिन्टांची छड़के वापस ओनी है ज़त तक तुसी बैठो इन आख दी हो यमन ने बलविंदर ले टीवी आउन कार दे ता उप्रिया नो अधी से लिदेकार चटन ले चली गई बलविंदर कांद ते लगी आमन बलदीप ते बच्चे आनियां तो स्वीरां विखन लगबी गोरी चिटी गोल मुटोल जी आमन किसी अक्ट्रिस तो काट नहीं सी लग रही ओधे दोवे बच्चे ते ओधा पती बलदी बहुत सोने लग रहे सन बेटी वड़ी सी जड़ी के अमन दी हू बहु कापी सी तो छोटू ता बिल्कुल ही अपने पापा वर गल लगदा सी पतला जा थे थोड़ा जा सामला गल पता नहीं की है अमन पता नहीं क्यों नहीं इंडिया जाना आन्चाँ दी बलविंदर अजी अमन बारे सोची रही सी के अमन प्रिया नू चढ़ के वापस आली ओ बलविंदर दे नाली उस सोफे ते बैठती हुई हस के बोली हाँ देदी होर दसो तो अड़े की हाल चाल ने मेरे ता हाल चाल दो नहीं वदिया ने तो दास अमन तेरा की हाल है कर लहीं तो इंडिया जान दी त्यारी बलविंदर ने भी हस दी हुई ने अमन नू पुछे बलविंदर दे मूँ आँ कर लहीं त्यारी इंडिया जान दी है शबद सुन के अमन थोड़ा जे चुपप कर गी वो बल्विंदर दे मूँ अलनू वेखन लगी बल्विंदर ने वियो सब कुछ अमन दी आखांचो पढ़ लेया जो आज जो दे पती बल दीप ने उनू फोन दे दस्या सी नहीं दीदी त्यारी होई ही पई है अमन दुखी मान दे नाल्टी लीजी होगे बली बल्विंदर ने जान दे होई है अमन दे नहीं जान दे पर कंशिया बसोन जी कारण ता कोई जुरूर होएगा नहीं दीदी कोई कारण नहीं है अमन ने अपने गालन उच्छ पांदिया क्या नहीं अमन केस तरह हो सक रहे कि बगार कारण तू अपना प्रोग्राम कैंसल कर दे में तू अजय मैनू पिछले अपते दसे आ सी कि तूसी इंडिया जाना है बल दीप नू छुटियां भी मिल गए या टिक टां भी लाय ले ले या सारी या तियारियां भी कर ले या फिर अचानक तेनु की हो गया अमन बल्विंदर दी गाल सुनके कुछ ना बोली ते नीमी पाई बैठी रही बल्विंदर ने प्यार नालो दी सिर्थी हाथ रख उनु फिर पुछे अमन तुमेनु दास्ता सही कि विच्चों गाल की है शायद मैं तेरी कोई मदद कार सका तो एन मौके ते आके क्यों बदल रही है तनु पता है कि इस तरह तेरे ना जान दे नाल बल्दीब ता मन किनना कराब होएगा उस विचारे नहीं ता किनने सालां तो बाद इंडिया जाना है उदा वी अपने पैन प्रावानू मिलन देले देल करता होएगा बल्विंदर दे बार-बार पुच्छनते वी अमन कोई लड़ सिरान नहीं सी फड़ा रही ओही अमन जो पिछले चार साला तो अपनी हर सला बल्विंदर तो लेया कर दी सी ये थो ताकि उदा पती बल्दीब भी बल्विंदर ता बहुत ही सतकार करदा सी बल्विंदर ही सी जिने इस जोड़े दे जीवन्च कोशाली पर ही सी जिदे कारण होना दे वेड़े ची कि चांदजीया लाल खेड रहा सी अज तो तक्रीमन चार्क साल पहला अमन बल्विंदर नू मिली सी उस समय बहुत ही ज्यादा मानसिक तनाव चो बुजर रही सी क्योंकि उदी प्रेगनंसी खराब हो गे सी उदे पहले व्याद एक बेटी सी प्रिया उस तो बाद उदा पती नालों किसे कारण तलाग हो गया सी तो उदा दूज्या व्या बल्दीप नाल होया सी बल्दीप एक बहुत ही साव मेंती लड़का सी उदे अमननू बहुत ही प्यार करदा उदी बेटी प्रिया नूँ अपनी असलीती समय दा तो उना दूआन दा पूरा ख्याल रखता पर अमननू पता नहीं की हो गया वो अपने पहले पती नूँ दिमाग चो नहीं सी कड सकी उदे नाल हंडा एपड उस दूआरा शराप पी के उदे नलकीतियां ज्यातियां हमेशे उननू परेशान कर दियां एसे परेशानी दे कारणी उबलदीप देनल वदी अप सबंद पनाउंच सफल नीसी हो रही है एसे तना कारणी उदी प्रेग्नेंसी अट्वे में ने खराब हो गी उदा बच्चा जो लड़का सी अंदर ही खतम हो गया सी जिने अमनू होरवी तनाव ग्रस्त कर दिता उहार समय अपने बच्चे नू याद करके रूंदी रहंदी सारा सारा देन अंदरी पई रहंदी उन्हा कर तो बार निकल दी नाई केसे नलगाल कर दी कोई भी कामना कर दी ते नाई अपनी सेद्धा ख्याल रख दी उदा पार भी पहला नलो किन नहीं बाद गया उदी अजय हालत वेखे उदी पती बलदीप ने कई माहा डाक्टरां दी सला लई सब्दा कहना सी के उज़े केस्ट अकसरी अजया हो जानदा है उदा वधिया इलाजे हुए मरीज नूँ वधिया महाल दिता जावे ते जेकर मरीज हसन खेड़न वड़े महाल च रहेगा तो उदा त्यानवी उद्धर ही लग जाएगा ये सतरह अपने आप ही जल्दी ठीक हो सकता है इस तरहां डाक्टरां दी राई मन के बलदीप ने अमन उद्धो मीने तिकना लेकि इंडिया पे देता उन्हें सोचे भी उत्ते होदा संजोक्त परवार है कारदे काफी मेंबर है सारे अमन दा ख्याल रखनगे इदे नाल अमन छेती ठीक हो जाएगी आंड गवान ति रिष्टेदारानों मिलन दे नाले दा मान भी बदल जाएगा बलदीप ने जो सोचे असी होया हो तो उल्ट अमन जाद दो मीने बाद वापस आई तो उदी हालत पहला नलो ज्यादा खराब हो गईस उन रोंदी ता नीसी पर बोल दी भी नीसी उस सारा दिन गुम से मजे होई रहन दी करदा काम भी हो दा हुझी प्यार हन दा जो बलदीप काम तो आखे करदा बलदीप भी अमन दी हालत वेके काफी चिंतत सी काम ते भी हो दा मानना लगदा काम तो छुटियां भी नीसी कर सकता क्योंकि कारदा सारा खर्चा भी हो दे सिर्थे चलदा सी हमेशे ही अमन बारे सोच दा रहा दा क्तिनों काम तो करनों वापस आ रहा सी जब उने कारदा रेडियो आन कीता इक और रेडियो ते बोल रही सी वो ओरतां लेकिसे सेमिनार बारे दास रही सी जो कि अगले हथे शुरू हो रहा सी बलदीप ने फटा फट रेडियो स्टेशन दे फोन करके उस औरत दा फोन नमबर लिया कारा के उस नल गाल की थी उस औरत दा नाम बलविंदर सी उन्हें सेमिनार दी सारी जानकारी बलदीप नो दिती बलदीप ने अमन दा नाम फोन दी रिजिस्टर करवा देता थी अमन नो इसले ही राजी कर लिया एस सेमिनार के वल ओरतां दे लेकिसी जो के लागले शेर दे एक कलब हाउस ज आयोजित किता गया सी एस्ट तक्रीमन चाड़ी को ओरता ने पागले आसी यो ओरता सन जो किसी न किसी पक्खों दुखी सन ते टेर सार्यां द्वाईयां खा रहियां साथ जिनाचो कुझ कुनेता जिन्दगी जियोन दी लाल साई मुका छटी सी एस सैमिनार पूरे दो हफ़तें दा सी स्वेरे सत बजे तो लेके शाम दे सत बजे तक चल्दा सी एदा मुख मंतव औरता नू जीवन सेध दे के नमी नुरोई जीवन जाच सिकोना सी औरता लेई स्वेर तो लेके शाम तक समासार नी बनाई जान दी उसारियां ओर्ताओं दे अनुसार अपना दिन बतीत कर दियां एस चो ओर्तानों दस्या जान्दा किमें अपने दिन दी शुरुवात करनी है सब तो पहला सैर करनी, कसरत करनी, योग आसन करना नातों के पाट पूजा करनी, संतुलत पोजन बनोना किन्नी किन्नी मातराज खाना, पसांद दी किताब, अख़बार, जा कोई मैगजीन पढ़ना अपनी अपनी रुची अनुसार काम करने, जिमें के बोणना, सलाई कडाई थे, पेंटिंग वगरा करने देन दे अखीर चे दस्या जान्दा सी के डाइरी के में लिखनी है पाव किस तरह दा देन गुजरिया, उनु काप्टी तेके में लिखना है, इस प्रोग्राम दी अगवाई, बल्विंदर ते उदियां साथना कार रहियां सान्, बल्विंदर मुख इंचाज सी, वो सेमिनार दोरा अमन उपर, बल्विंदर दा बहुत ही गुड़ा पर अपना के काफी तना मुख तो होगी, तियो ओ ते बल्विंदर देता है, दिलों ता अन्वादी सान्, इसे तरह सेमिनार दे खतम होंतों बाद वियो, बल्विंदर तो काफी सलाल हैं दे सी, बल्विंदर वियोना दे नालेंज कोड मिल गई सी, जिमें उदे सके पैन परा ह आज जदों बल्विंदर अमनों इंडिया जानदा कारण पुछनों ना हटी, अखीर अमनने उनों दासी दिता, अखां पार के बल्विंदर नों दसन लगी दी जदो मैं पिछली वार इंडिया गई सी, उस समय उत्थी मेरी अजठाणिया ने मैनों बहुत ही तांग की था उस समय मेरी प्रेगनेंसी खराब होई सी, स्ट्रेस कारण मेरा पार भी बहुत वाद गया सी, उस सारिया पतलिया इस करके मेरा मजा को डौनिया सी, इस तरह निया गलां कर दिया सी, जो मैनों पसांद ने सी, पड़ाई लखाई तां उनने कोई बहुत ही किती नी, पर अप उनने आपनों एक दुजी तो बढ़ समार समय दिया सी, कम करनों तो उननने करेक वरत रखी सी, आप उनना सारिया ने वे लिया बैठ़या ने गपा मारी जानी है, गलां भी बहुत ही वदा चड़ा की करनी है, इस करके मैं बहुत ही बैड फिल कीता सी, मैं उस तो सोचे थी कि मैं जद अगली बारी आई था पतली हो के आऊंगी मैं पार्क टॉन दी पूरी कोशिश कर रही सी परा क्रिस्मिस दी या इनिया पार्टी आई या भी पार फिर बाद गया अमन दी खाल सुनके बिलविंदर नो हासा आ गया वो अमनों कहान लगे अमन तेरे ज़ कोई कमी नहीं तू इननी पड़ी लिखी है तेरी अपनी पस्नालिटी है तू किन्नी मेंती है ते कार दे कामकार चे तू किन्नी निपोन है तेरी कोकेंग वरगी कोई होर कोकेंग नहीं कार सकता अपने बच्चे आंदा भी तु बहुत ही वधिया तरीके नाल पालन पूर्चन कार रही है तेनू किनी नौलेज है फिर तु क्यों इना गलांच पही हुई है तेनू अपने चातम विश्वास परंदी लोड है पार तेरा अपने आप ठीक हो जाएगा कोशिश कार तु मिठा ती लून कटा आती राद दा खाना जिना सुवक्ति खादा जांदा उन्ना खा हर रोज अद्धा कुपांटा सैर कार फेर वेखी तेरा पार्के में कटदा बल्विंदर दी गाल सुनकिया मननू कुछ होसला ता मिलेया पर फेर वी उदा इंडिया ना जानदा पैसला बरकरार रहे है फेर बल्विंदर दी उन्हों एक कुड़ी दी कहानी सुनकिया शुरू किती जो चंगी पड़ी लिखी सी पर उदा रांग सामला सी उदा सामला रांग उदे सौरे पसांद नी सी कर दे खास करके उदी यह ना जूटानिया अर समय उन्हों जलील कर दिया उदे पाई होई कप्ड那么 डें अलगला किसम दे व्यांग कसतिया उन्हों हर समय कटिया पाणदा असास करोनिया जट किते जाना हुननदा ते उन्हों कदे भी अपड़े नाल ना लेके जानिया एस सब को जो हुन्दा होन करके वो लड़की हीन पावनादा शिकार हो जी सी उन्हों सचमुची इंज लगण लागपया सी भी उदियान नाना जठाणियां ही सोनी है उन्हा जो बहुत सारे गोने उन्हा दे मुकाबले उसोनी नहीं उदा रंग काड़ा है उस बहुत सारी हैं कमिया है वो अपनी आतम विश्वास नों खो चुकी सी इक वारी उदे कार रिष्टेदारी च एक औरत रहन ली आई बहुत इस्सुलजी होई सी उन्हें उस कुडी दे नाल हुन्दाई पेदपाब मैसूस कीता है उन्हें उस कुडीनों अलाग कार के समझाया उस विचले गुणानों उजागर केता है उन्हें उन्हों दस्या कि उस वर्गी नेक कुडी था हजाराज जोई एक को हो सकती है उदे इस परवार विच्चो तो उस वर्गा कोई भी नहीं है क्यों कि उदे गालबात करन दा टांग बहुत ही परवाप शाली है उसको बहुत ही कोमल देल है उदे माम बाप भी बहुत ही चंगी किस्मत वाले है जिनाने इननी लाइक बेटीनों जनम देता उन्हों जरूर अग्यवदना चाहिदा है उस्ट जो इनने गोणा है उननान वजाईनी गोणा चाहिदा उस ओरदी अंगलान दा उस कुडी थे बहुत ही असर होया उदी अंदरली आत्मा जाग उठी उन्हें अपने आपने आपने बहुत सारियां एक्टिविटीस चे शामल कर लिया जो वी उदे कर दा जा कमेनेटी दा काम होंदा हो मुरे हुखे कर दे बहुत सारियां संस्थावां चे शामल होगी वो अपने रिष्टेदारां से लियां जो बहुत ही हर्मन प्यारी होगी इत्तो ताके उदे सौरय विच्वियो दा मानसतकार होण लगा उदे सलाप उच्छी जान लगी बल्विंदर दे मूँ अस कुड़ी दी कहाणी सुनके अमन या खान चार नाल पार गईया उदे अंधरोंगे का जीब जी खुशी ने जनम लिया उन्हें बल्विंदर दा हाथ फाड़के अपने सीनने नाल ला लिया क्या दे दी मैंनू अस कुड़ी दी कहाणी बहुत ही चंगी लगी असल चसा अनु आतम विश्वास नाली अपनी जिंदगी जियोने चाहिए कोई की के कहन दा है कोई की करदा है नचीजान दी परबाद नहीं करनी चाहिए ते नाई इना चीजां दा परबाव अपनी जिन्दगी ते प्यान देना चाहिदा है। ते नाई चाहिए उसकोड़ी ते ना, वो मैं ही सी। तानुवाद।